दोस्तों अभी आपने जो इमेजेस देखी ना, ये मैं आपको बता देना चाहता हूँ, ये कोई Samsung फोन की नहीं है, ये एक OnePlus के फोन की है। जी हाँ, ये होने वाला upcoming OnePlus eight T. तो देखा तो OnePlus eight T के रेंडर्स आ गए, लीक आ गए, बहुत ही जल्दी जो फोन है वो लॉन्च होने वाला है। लेकिन काफी सारे लोगों का ये सवाल रहता है कि OnePlus eight ले, एट के डिस्काउंट का वेट करे या फिर एट टी के लिए वेट करे या फिर एट टी Pro के लिए। तो मैंने सोचा कुछ डाउट्स क्लियर कर देते हैं और ये भी क्लियर कर देते हैं कि एट टी के लिए वेट करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। वेल, वीडियो अगर आप लोग को पसंद आए तो लाइक कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। लेकिन सबसे पहले यहाँ पे अगर हम बात करें एट टी के लॉन्च के बारे में, ये बहुत ही जल्दी लॉन्च होने वाला है। फिलहाल के समय में इसका जो लीक आया है ना, ये जो रेंडर आप देख रहे हैं ना अपनी स्क्रीन पे, ये आपको देखने को मिला है, काफी फेमस लीकर है ऑन लीक्स उनकी तरफ से, और एग्जैक्ट आपको ऐसा ही फोन्स देखने को मिलने वाला है। अगर हम इनका पास्ट रिकॉर्ड देखें, कुछ माइनर चेंजेस वहां देखने को मिल सकते हैं। लेकिन बात करें एग्जैक्ट लॉन्च डेट की, आप इसे फर्स्ट वीक ऑफ अक्टूबर या अक्टूबर की स्टार्टिंग तक समझ सकते हैं, यानी कि अगले एक महीने के अंदर अंदर OnePlus eight T आपको मार्केट में देखने को मिलेगा। जी हाँ, और सिर्फ इतने ही नहीं है, आपको OnePlus की स्मार्ट वॉच और नए वायरलेस ईयरफोन्स वगैरह कुछ इस टाइप की चीजें भी देखने को मिल सकती हैं। जी हाँ, क्योंकि बी I certification में पकड़ी गई हैं। लेकिन अगर हम बात करें सबसे पहले तो OnePlus eight T के डिजाइन की, ये ग्लास डिजाइन होने वाला है और पीछे का जो डिजाइन है वो देखने में काफी हद तक आपको लग रहा है बिल्कुल Samsung के फोन के जैसा। जी हाँ, यानी कि मार्केट में आज के समय में काफी सारे Samsung के फोन है जो बिल्कुल एग्जैक्ट ऐसे ही देखने में लगते हैं पीछे की तरफ से, और लग रहा है कि ये डिजाइन में ले लिया। वैसे ये बात भी हो जाती है कि ऑक्सीजन ओ एस इलेवन है ना, वो भी काफी हद तक वन you आई जैसा देखने में लग रहा है। खैर ये बातें हम अलग कर देते हैं, लेकिन बात करते हैं एग्जैक्टली फोन में क्या रहा है। ग्लास डिजाइन के बारे में तो पता चल गया, इसके साथ ही ये भी पता चला कि सामने की तरफ आपको कंप्लीट फ्लैट डिस्प्ले देखने को मिलेगा। जी हाँ, ऊपर की तरफ होल पंच डिस्प्ले होगा, बत्तीस मेगापिक्सल का कैमरा हो सकता है। यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा Snapdragon eight sixty five plus. कुछ लीक्स ने बोले Snapdragon eight sixty five plus आएगा और कुछ लीक्स कह रहे स्नैपड्रैगन एट सिक्सटी फाइव आएगा। अभी भी इसके ऊपर कंफ्यूजन बना हुआ है, लेकिन मेरे को लग रहा है कि Snapdragon eight sixty five plus ही देखने को मिलेगा। U F S three based storage देखने को मिलेगी, यहाँ तक कि इसके अंदर आपको forty five hundred M H की बैटरी और सिक्सटी फाइव what की जो सुपर वॉप चार्जिंग होती है ना, वो आपको OnePlus के इस बार फोन में देखने को मिलेगी। और हो सकता है इस बार भी आपको वायरलेस चार्जिंग का भी फीचर देखने को मिल जाए। जी हाँ, ये भी हो सकता है। और कैमरास की बात करें, जो एल शेप का जो आपको कैमरा हम देखने को मिल रहा है साइड में Samsung जैसा, तो वहां पे जो मेन कैमरा है वो कहा जा रहा है अड़तालीस मेगापिक्सल का I M X six eight nine image sensor, जो कि exact OnePlus eight Pro में यूज हुआ था, वो ही यहाँ पे यूज होने वाला है। इसके साथ ही सोलह मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस देखने को मिलेगा जो कि फिक्स्ड फोकस होगा, पाँच मेगापिक्सल का मैक्रो लेंस होगा, दो मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर होगा। जी हाँ, ये कुछ चीजें देखने को मिलेंगी। फिलहाल के लिए देखा जाए तो एट Pro के कुछ फीचर्स उठ के आपको OnePlus eight T में देखने को मिलेंगे, इंक्लूडिंग वन ट्वेंटी हर्ट्ज का AMOLED screen. जी हाँ, ये फुल एच डी प्लस में AMOLED screen भी यहाँ देखने को मिलेगी, जिसका स्क्रीन साइज होगा six point five five inch का। जी हाँ, लेकिन एग्जैक्टली बात करें तो कहानी थोड़ी सी कंफ्यूजन हो गया है। वो ये है कि OnePlus eight T का लीक है, लेकिन अभी तक एट टी Pro का आया नहीं, और कहा जा रहा है कि एट टी Pro को कैंसिल कर दिया OnePlus ने, और OnePlus अपने दूसरे फोन Nord lineup में काफी सारे दूसरे फोन्स को निकालने वाली है, जैसे क्लोवर, बिल्ली, अलग अलग टाइप के फोन्स आने वाले हैं। तो ये देख के लगता है कि शायद सिर्फ एट्टी प्रो देखने को ना मिले, क्योंकि पिछले साल भी ऐसा हुआ था कि OnePlus seven Pro और सेवन टी Pro के बीच में बहुत ही कम डिफरेंस था, और इस बार अगर OnePlus eight T Pro आता है तो हो सकता है कि OnePlus eight Pro और एट T Pro के बीच में काफी कम डिफरेंस हो। वेल एग्जैक्टली हमें पता नहीं, अभी के समय में OnePlus eight T Pro के जो लीक्स है वो नहीं आ रही। तीन फॉर्मेशन है कि OnePlus ने उसे कैंसिल कर दिया है। तो अगर आप OnePlus eight T Pro लेने को सोच रहे थे तो फिलहाल के लिए वेट करने का फायदा नहीं है। लीक्स बताते कि अभी नहीं आने वाला, लेकिन हो सकता है कि एक दो महीने में OnePlus का दिमाग बदल जाओ, एट्टी Pro भी लॉन्च कर दे, इस टाइप की चीज़ें भी देखिए। लेकिन फिलहाल के लिए एट्टी Pro नहीं आने वाला है और काफ़ी सारे एट Pro के जो फीचर्स थे ना वो अब एट्टी के अंदर आने वाले हैं, इंक्लूडिंग वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट वाला डिस्प्ले। तो देखा जाए तो काफ़ी इंटरेस्टिंग फोन होने वाला है, लेकिन ऐसा कोई बड़ा मेजर अपग्रेड नहीं होने वाला है एट्टी के अंदर। यानी कि OnePlus eight के बाद OnePlus eight T में कुछ इंप्रूवमेंट होंगे, कैमरा के अंदर होंगे, डिस्प्ले के अंदर होंगे और चार्जिंग स्पीड्स के अंदर होंगे, लेकिन ऑल एंड ऑल कोई ऐसे बड़ा मेजर अपग्रेड नहीं होगा। और डेफिनेटली अगर ऐसे इंप्रूवमेंट अगर हो रहे हैं यहाँ पे, तो यहाँ पे एक बात बता देना चाहता हूँ, फोन की कीमत थोड़ी सी ज्यादा जा सकती है। मतलब एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि forty one thousand forty two thousand में आपको OnePlus eight T देखने को मिले। मेरा कैसे कहता है कि OnePlus eight T की जो कीमत होगी ना वो almost forty five thousand rupees होगी। वही OnePlus eight के अंदर हाल फिलहाल आपको डिस्काउंट देखने को मिल सकता है। फिलहाल के लिए कुछ आई सी आई सी आई कुछ के बैंक ऑफर वगैरह चल रहा है ऑफिशियल OnePlus की साइट से, लेकिन मेरे को लग रहा है कि आने वाले समय में डिस्काउंट भी थोड़ा बहुत देखने को मिलेगा। और अगर फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ अगर OnePlus eight की कीमत हो जाती वो एक बहुत अच्छी बाय हो सकता है। यानी कि आप इसे ऐसे समझिए, OnePlus eight T भी आता है फोर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ का और OnePlus eight की कीमत अगर मान लीजिए फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ हो जाती तो उन दोनों केस में जो best value for money phone होगा ना वो मेरी नज़र में OnePlus eight होगा, क्योंकि वहाँ पे आपको ज़्यादा अच्छी वैल्यू फॉर मनी मिलेगी। अगर हम बात करें एट्टी की, तो एट्टी का मेरे को लग रहा है कि जो बेस वर्जन होगा eight G B RAM one twenty G B storage वाला वो शायद फोर्टी फाइव का हो और फोर्टी एट फोर्टी नाइन से स्टार्ट होगा इसका twelve G B RAM two fifty six G B storage वाला मॉडल। जी हाँ, कुछ ऐसी बातें हो सकती है। लेकिन इस बात यह है कि इस बार जो OnePlus है ना, अपना जो मेन फोकस है ना एट सीरीज और जो उसकी फ्लैगशिप सीरीज होती है ना उस पर इतना देने नहीं वाली, मतलब एक माइनर इंप्रूवमेंट देखने को मिलेगा एट्टी में। लेकिन इस बार जो मेजर जो उनका फोकस है ना वो थोड़ा सस्ते फोन बनाने पर है। यानी कि कुछ ऐसे फोन्स के बारे में हम सुन रहे हैं कि बीस हज़ार के प्राइस पॉइंट पर आपको स्नैपड्रैगन सिक्स नाइंटी चिपसेट वाला एक फोन देखने को मिल जाए, जिसमें आपको फाइव जी देखने को मिल जाए बीस हज़ार से कम के प्राइस रेंज के फोन के अंदर। जी हाँ, ये बात भी पॉसिबल हो सकती है। इसके साथ ही स्नैपड्रैगन सिक्स सिक्सटी टू और स्नैपड्रैगन फोर सिक्सटी के साथ भी उनका एक फ़ोन आने वाला है। तो देखा तो OnePlus बात थोड़े सस्ते फ़ोन बनाने के ऊपर फोकस कर रही है। और एट्टी है ना, तो कुछ मामलों में एट का एक इंप्रूवमेंट है, लेकिन ऐसा कोई इंप्रूवमेंट नहीं है कि किसी ने अगर कोई पूरा एट लिया तो उसको एट्टी की ओर अपग्रेड करना है। ये अपग्रेडेबल वाली चीज़ नहीं है, बस आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा फोर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ के अराउंड में, मेरे को लगता है। और पर्सनली मेरा ओपिनियन ये है कि एट्टी को लाने की अब कोई ज़रूरत नहीं है। आपने एट बना दिया, एट प्रो बना दिया, तो हो सकता है कि Snapdragon eight sixty five plus आए तो ज़बरदस्ती लाना है कोई, लेकिन आपको कोई ऐसा मेजर इंप्रूवमेंट या कोई ऐसी चीज़ देखने को नहीं मिल रही जिसके लिए एट्टी सूटेबल हो। बस दो तीन फीचर यहाँ पे ऐड कर दिए, Snapdragon eight sixty five plus, one twenty hertz refresh rate और सिक्सटी फाइव what की वार्प चार्जिंग।
अगर इसके अलावा कुछ इंटरेस्टिंग चीज़ आती है जिससे लगता है कि हाँ इस बार कुछ नया किया और अच्छा फ़ोन निकाला है, तो वेल उसके लिए हमें थोड़ा वेट करना पड़ेगा। वैसे मेरे को लग रहा है कि इस टाइप की चीज़ें होंगी नहीं, लेकिन फिर भी देखते हैं आने वाले समय में क्या रहता है। लेकिन देख के लग रहा है इस बार जो OnePlus का फोकस है वो थोड़ा सा अलग हो गया है। और ख़ास बात यह है कि अगर कोई एट टी के लिए वेट करना चाहता है तो डेफिनेटली कर सकता है। फोर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ में अगर किसी को अगर best possible value for money phone चाहिए, एट टी काफ़ी अच्छी चॉइस हो सकता है अगर वो वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का refresh rate, sixty five watt की वॉप चार्जिंग लाना चाहता है। और कोई अगर OnePlus eight लेना चाहता है तो डेफिनेटली ले सकता है। अगर उसका बजट फोर्टी फाइव थाउजेंड नहीं जा सकता तो चालीस हज़ार या फोर्टी टू थाउजेंड में काफ़ी अच्छा फ़ोन हो जाता है वो। और आने वाले समय इसके ऊपर आपको डिस्काउंट भी देखने को मिल सकता है। तब OnePlus eight के अंदर आपको और ज़्यादा अच्छी वैल्यू फॉर मनी मिलेगी। जी हाँ, तो कहने का मतलब ये हो जाता है। और देखते हैं कि एट टी Pro आता है कि नहीं, क्योंकि मेरे को नहीं लगता कि अगर एट टी Pro लाएंगे तो पचपन हज़ार का तो एट Pro आता है, उसकी कीमत साठ हज़ार कर देंगे, उसके अंदर थोड़े बहुत इंप्रूवमेंट और लाके फिर साठ हज़ार में लगता नहीं कि ज़्यादातर जो लोग हैं वो एट टी Pro के ऊपर जाएंगे। काफ़ी सारे लोग ऐसे कि वो OnePlus eight T से संतुष्ट हो जाएंगे। तो यार ये बात हो जाती है। वैसे इस बारे में आप लोग क्या ओपिनियन है, क्या एट टी Pro आना चाहिए और एट टी क्या सही है और इस टाइप की जो अपग्रेड साइकिल जो चल रहा है वो होना चाहिए? ये बात मुझे नीचे कमेंट बताना ना भूलना। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thank you आपका वीडियो देखने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Good bye.